नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Green Spoon Garden में। फ्रेंड्स, एक महीने पहले मैंने आपको एक वीडियो दिखाई थी जिसमें बताया था कि पत्ते की खाद किस तरह से बनाते हैं। ये उसका अपडेट है। एक्चुअली वो जो वीडियो थी वो एक महीने पहले ही मैंने डाली थी, बट वो वीडियो करीब छः से सात महीने पहले मैंने शूट करी थी, बट वो डाली अभी थी। और ये देखिए, ये उसका RESULT है कि पत्ते की खाद जब मैंने बनाई थी तो उसके अंदर मैंने बताया था कि इसका मैं आपको वीडियो बनाऊंगा बताकर जब इसका RESULT आएगा। देखिए आज इसका ये RESULT है और इसके अंदर पत्ते की खाद जो हमने बनाई थी वो ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी है। पूरा प्रोसेस मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से इसको निकालना है। सबसे पहले पॉट में से ये जितनी भी खाद थी, जो भी हमने पत्ते की खाद बनाई थी, हमने बाहर निकाल ली है। और कुछ पत्ते इसके जो नीचे थे वो आ, पानी की वजह से थोड़ा कम गले हैं, बट ये ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। अब सबसे पहले क्या काम करेंगे, जितने भी हमारे पत्ते या ये जो इस तरह की रूट्स हैं या जो भी कूड़ा इसके अंदर है, कुछ पिन्नी वगैरह भी इसके अंदर थी, तो वो सब सब हम इसको अलग से हटा लेंगे। और अलग हटाने के बाद ये देखिए, ये जितना भी इसके अंदर पत्ते डिकम्पोज होने से बच गए हैं, इनको सबको हम एक अलग जगह पर निकाल लेंगे। तो चलिए इसको निकालते हैं। और जैसे हम इसको सारा बाहर निकालेंगे, इसके अंदर हमारी जो भी खाद होगी वो तैयार मिलेगी। और खाद जब हम इसकी निकालेंगे तो निकालते हुए ऐसा लगेगा कि ये खाद नहीं है, ये भी अभी कूड़ा है, बट उसको हमें थोड़ा सा छानना पड़ेगा। तो छानने के लिए एक हम कोई भी इस तरह का बड़ा बर्तन या कुछ भी पिन्नी वगैरह ले लेंगे और एक इस तरह की छलनी लेंगे, ये आपको घरों में बहुत इजीली मिल जाएगी। और इस छलनी से मैं अपनी जो कंपोस्ट है, जो हमने कंपोस्ट बनाई, इसको हम छानेंगे और फाइनल प्रोडक्ट आपके सामने निकल के आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो हमारी कंपोस्ट है वो मैंने एक बाल्टी के अंदर भर ली है। इस बाल्टी को मैं आपको पहले दिखाता हूँ, ये देखिए। और इसको छानने से पहले मैंने करीब आधा घंटा इसको शेड के अंदर रख दिया था, ताकि जो अंदर से एक्स्ट्रा पानी है या मॉइस्चर है वो सारा बाहर निकल जाए। धूप में आपको इसको नहीं रखना है, सिर्फ शेडी एरिया में रखना है, सिर्फ पंद्रह मिनट या आधे घंटे के लिए। तो इसको छाना शुरू करते हैं। देखिए जो भी हमारा कंपोस्ट है इसको हम इसके अंदर डालेंगे। जितना भी आप एक बार में इसको हिला पाए अच्छे से उतना ही डालिए। ये देखिए पहली बार में मैंने थोड़ा ज़्यादा डाल दिया था तो मुझे लगा था ये हल्का होगा, बट मैं दो साल पहले जो मैंने बनाया था वो मैं भूल गया था कि ये थोड़ी भारी होती है, क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी काफ़ी पानी है, काफ़ी मॉइस्चर है। तो आप एक एक बार में थोड़ा थोड़ा करिए जितना आप इसको कर सकते हैं, और ये करने के बाद आपका काम पूरा हो जाएगा। तो जैसे आप इसको छानना शुरू करेंगे, धीरे धीरे इसको हम छानेंगे। और छानते हुए हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ज़्यादा फोर्स ना लगाएं, क्योंकि अगर आप ज़्यादा फोर्स लगाएंगे तो आपके हाथ में चोट लग सकती है। तो धीरे धीरे इसको हम इस तरह से छानेंगे और जितना भी हमारा बाकी बचा हुआ कूड़ा होगा उसको हम एक साइड में रख लेंगे। इसको हमें फेंकना नहीं है क्योंकि ये भी हमारे बहुत काम आने वाला है। और इसको हम बाद में जो हमारा कंपोस्ट बिन होता है उसके अंदर वापस डाल के इसको हम वापस से खाद बना लेंगे, क्योंकि जब हम इसको दोबारा से खाद बनाएंगे तो ये हमारी एक तरह से पहले वाली खाद होगी और ये उसको बनने में काफ़ी हेल्प करेगा। दोस्तों वीडियो के बीच में मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो मैंने थंबनेल पर लिखा था कि सात दिन के अंदर आप घर में खाद बनाइए, तो देखिए कोई भी ऐसा तरीका नहीं है और कोई भी ऐसा केमिकल नहीं है जिससे आप घर में patto ki khaad सात दिन के अंदर बना सके। इवन कोई भी खाद सात दिन के अंदर घर पर नहीं बन सकती। तो जो लोग इस तरह का थंबनेल लगाते हैं या इस तरह की वीडियो देते हैं आपको, तो समझ लीजिए वो झूठा है। ये थंबनेल सिर्फ मैंने इसलिए लिखा था कि ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को देखें और ये समझे कि अच्छी और असली चीज़ इतनी जल्दी नहीं बनती है। कम से कम पत्ते की खाद को बनने में कम से कम कम से कम चार से छः महीने लगते ही हैं। तो आप इस बहकावे में कभी ना आए। ये जो हमारी पत्ते की खाद है इसको हम किसी भी प्लांट के अंदर यूज़ कर सकते हैं। आप इसको गुलाब के अंदर यूज़ कर सकते हैं, गेंदे के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं, या आपके जो बॉन्साई हैं, कैक्टस है, किसी भी प्लांट के अंदर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसकी तासीर बहुत ठंडी होती है। जैसे गोबर की खाद को हम हर प्लांट के अंदर इस्तेमाल नहीं कर सकते, और अगर गोबर की खाद थोड़ी ज़्यादा डल जाती है तो उससे प्लांट कई बार जल जाता है, जो उसकी रूट्स होती है वो ख़राब शुरू होना शुरू हो जाती है। बट ये जो पत्ते की खाद होती है इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं होता, सबसे ज़्यादा न्यूट्रिशन इसके अंदर होता है और साथ में वर्मी कंपोस्ट के अंदर होता है। तो आप किसी भी प्लांट के अंदर इसको बेझिझक इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत अच्छी खाद है। और अगर आप इसको घर में बना रहे हैं तो ये बिल्कुल फ्री है आपके लिए। तो ये देखिए, ये है RESULT इसका पूरा छानने के बाद। इसको छानने मुझे पूरे तीन से चार घंटे लगे। और ये देखिए, ये सामने आया है हमारा फाइनल प्रोडक्ट। और ये आपको लग रहा होगा कि जैसे ये मैंने सामने चाय पत्ती रख दी है, बट ये निकल कर आया है सामने फाइनल प्रोडक्ट। और ये है हमारा वो छना हुआ वेस्ट। इसको हम वेस्ट नहीं कहेंगे, आप इसको भी अपने प्लांट में डाल सकते हैं, बट इसको उस प्लांट के अंदर डालिए जिसके अंदर बॉन्साई जैसी सॉइल बनानी होती है, तो ये वहाँ पर बहुत अच्छा काम करेगा। या फिर इसको वापस से जो कंपोस्ट बिन है उसके अंदर डाल दी, डाल दीजिए, ये दोबारा आपकी खाद बनाने में बहुत हेल्प करेगा, क्योंकि ये ऑलरेडी खाद बन चुकी है और ये पत्तों को गलाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। देखिए, अच्छी खाद की ये पहचान होती है कि आप जैसे इसको अपने हाथ में लेंगे और ये बहुत ज़्यादा भुरभुरी होती है। देखिए कितनी ज़्यादा ये भुरभुरी है। और साथ ही साथ जैसे इस खाद को मैं अगर टाइट ऐसे पकड़ भी रहा हूँ, अगर मैं इसका लड्डू बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये बिल्कुल फिर से फूट जाती है। तो ये एक अच्छे खाद की पहचान है। तो आप भी इसको अपने घर पे बना सकते हैं, बहुत ईजी है बनाना। इसके अंदर आपको कुछ नहीं करना, सारा प्रोसेस मैंने आपको दिखाया हुआ है। जो उसकी बनाने की वीडियो है उसका लिंक नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दिया है, वहाँ से जाकर चेक कर सकते हैं। तो आप इस तरह की खाद अपने घर पर बनाकर रखिए और फ्री में इस्तेमाल कीजिए।
क्योंकि बाहर जो खाद मिलती है मार्केट के अंदर वो बिल्कुल बेकार होती है। खाद के नाम पर वो सिर्फ आपको कीचड़ की खाद देता है जो कि आपके सारे प्लांट को मार देती है। तो अगर आपने खाद बना ली है, इसको स्टोर करने का तरीका ये है, आप एक कोई भी पॉलिथीन लीजिए और उसके अंदर अपनी खाद डालकर उसको अच्छे से सील पैक कर दीजिए। आपको जब इस्तेमाल करना है तब आप निकालिए और फिर से इसको सील पैक कर दीजिए। और आप इसको बिल्कुल खुले में बिल्कुल मत छोड़ना, सनलाइट में तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि अगर आप इसको छोड़ देंगे तो इसके अंदर जितना मॉइस्चर है वो सब उड़ जाएगा और ये सिर्फ और सिर्फ मिट्टी बन के रह जाएगी। तो इस तरह से आप स्टेपलर से इसको पैक कर दीजिए, सील पैक कर अगर आप इसको रखेंगे तो आपकी खाद बहुत अच्छी रहेगी और सालों साल चलेगी। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके अपने व्यूज़ जरूर बताइएगा। Thank you so much.